नमस्कार दोस्तों, आप सब जानते हैं कि भारत आर्मेनिया के साथ अपने रक्षा संबंधों को मजबूत कर रहा है और वजह साफ है कि आर्मेनिया अपने दुश्मन अजरबैजान को किसी भी हाल में छोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि बार बार मुक्की खाने के बाद अब आर्मेनिया को समझ में आ चुका है कि उसे कैसे अजरबैजान को जवाब देना है। यही वजह है कि उसने काफ़ी सारी हथियारों की डील भारत से की है। ऐसे में दोस्तों सोशल मीडिया पर हाल ही में कुछ तस्वीरें सामने आई जिसमें कि आर्मेनिया के जो सैनिक हैं वो भारत की बेंगलुरु में स्थित टोनबो इमेजिंग के नए थर्मल इमेजिंग मोनोकुलर्स पहने हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये जो थर्मल साइट्स हैं ये एक बड़ा टैक्टिकल फ़ायदा देंगे आर्मेनिया के सैनिकों, खास करके अगर उनकी जंग अजरबैजान के साथ अगर होती है तो वो मजबूती से उनका मुकाबला कर सकते हैं। और आपको मैं बता दूं कि अभी तक इस बारे में पता नहीं था कितनी संख्या में भारत ने अपनी ये जो थर्मल इमेजिंग मोनोकुलर साइट्स हैं वो दी हैं इनको। मैंने खुद कंपनी से बात करी और कंपनी के अधिकारी ने मुझे बताया कि करीबन पाँच हज़ार helmet mounted thermal imaging monoculars हमने एक्सपोर्ट किए हैं आर्मेनिया को। और यही दोस्तों, खुद भारतीय सेना ने भी दो हज़ार इक्कीस में चाइना के साथ बढ़ता हुआ तनाव देखते हुए आपातकालीन खरीद के तहत टोनबो इमेजिंग से कई सारी साइटें भी खरीदी है। आपको मैं बता दूं कि भारत के अलावा फ्रांस और इसराइल सहित कई देशों की जो स्पेशल फोर्सेस हैं वो भारत की इस कंपनी के प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रही हैं। दो हज़ार सोलह में सर्जिकल स्ट्राइक के दौरान भारतीय सेना के स्पेशल फोर्सेस के जवानों ने भी टोनबो इमेजिंग की इन थर्मल साइट्स का इस्तेमाल किया था। आपको मैं बता दूं कि भारत के जो स्टार्टअप कंपनियां हैं वो लगातार इनोवेटिव चीज़ों पर काम कर रही हैं और भारत को एक दशक पहले इस कंपनी के उत्पादों के बारे में पता चला था कि ये कंपनी किस तरीके के काम कर रही है, क्योंकि उस दौरान दोस्तों अमेरिका की सेना ऐसे ही हथियारों का इस्तेमाल कर रही थी जिनमें टोनबो सिस्टम की साइट्स लगी हुई थी। यही वजह थी कि भारत को एहसास हुआ कि हमारे पास जब ये सारी टेक्नोलॉजी है तो क्यों नहीं हम अपनी सेना में इन्हें शामिल करें, और न केवल शामिल कर रहे हैं बल्कि आप इनका एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं।
And the next is this is Spartan. ये क्लोज बैटल फाइट के लिए हम इसको यूज करते हैं अप टू 200 मीटर फायर करने के लिए बेस्ट साइड है जी, लाइट वेट है, इजी टू ऑपरेट है। तो जी आप इसको टाइबोर पे लगा सकते हो, एम फोर पे लगा सकते हो और ए के फोर्टी सेवन पे यूज़ करके नाइट में फायर कर सकते हो। जी ऑल वेदर में काम करेगा, वेदर का कोई इफेक्ट नहीं है इसके ऊपर, डार्क नाइट हो, फॉग हो और एंटी स्मोक भी जी काम करती है।
पिछले कुछ सालों में आपने देखा होगा कि भारत ने आर्मेनिया को कई बड़े हथियार दिए हैं, जिसमें आर्टिलरी सिस्टम हो या फिर पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर या फिर छोटे हथियार, काफ़ी चीज़ें भारत ने एक्सपोर्ट करी है आर्मेनिया को। और इसी वजह से उसका दुश्मन अजरबैजान बड़ी टेंशन में है। उसे लगता है कि भारतीय हथियार यहाँ पर तबाही मचा सकते हैं और उसने बीच-बीच में कई बार भारत के खिलाफ ऐसे कमेंट्स किए थे जो कि वाकई में ये दिखाते हैं कि अजरबैजान कितना डरा हुआ है। और अजरबैजान ने साफ तौर पर कहा था कि भारतीय हथियार यहाँ पर किसी काम के नहीं हैं, क्योंकि दोस्तों अजरबैजान को तुर्की और पाकिस्तान का बड़ा समर्थन मिला हुआ है और कहा यह भी जा रहा है कि अजरबैजान पाकिस्तान के J F seventeen block three fighter jet को खरीद सकते हैं। और यही वजह थी कि हाल ही में अजरबैजान के राष्ट्रपति पाकिस्तान की यात्रा पर गए थे। चीज़ें बहुत हैं, लेकिन इतना तो हम कहेंगे कि भारत अब जियोपॉलिटिकली उन देशों को भी सबक सिखा रहा है जो भारत के खिलाफ बोलते हैं। ऐसे में अजरबैजान के लिए ये एक बहुत बड़ा सबक है, क्योंकि कश्मीर मुद्दे पर वो हमेशा पाकिस्तान के साथ रहता है। तो चीज़ें बहुत हैं। भारत ने अपना डिफेंस एक्सपोर्ट लगातार बढ़ाना भी शुरू किया है। बहुत सारे देश हैं जो कि भारत से हथियार खरीद रहे हैं। आने वाले समय में आप देखेंगे कि काफ़ी बड़ा चेंज आप भारत के डिफेंस एक्सपोर्ट में देखेंगे। भारत के स्टार्टअप कंपनियां नई नई जो चीज़ें तैयार कर रही हैं वो आने वाले सालों में न केवल भारतीय सेना की ताकत में इजाफा करेंगी, बल्कि मित्र देशों की सेना की ताकत को भी बढ़ाएंगी। इस बारे में आपकी क्या राय कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएगा। मिलता हूं वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।